हेलो हाय, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं Devratn Agrawal लेकर आया हूं एक वीडियो जिसके अंदर मैं बताने वाला हूं कि हमारे फ़ोन के अंदर दो पी एस होल्ड क्यों आने वाले हैं और अभी के जो लेटेस्ट 5G Handset हैं आप देखेंगे कि उसके अंदर एक CPU होने के बाद भी दो पी एस होल्ड क्यों हैं। तो आपको अगर इसका जानकारी चाहिए और आपको जानना है लेटेस्ट 5G सर्किट के अंदर क्या-क्या चेंजेस हैं, तो आप ये वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि शॉर्ट वीडियो के अंदर डिटेल बहुत सारी दी है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि दो पी एफ ओ का क्या सीन है, दो सॉरी पी एस होल्ड का क्या सीन है। तो आप देख सकते हैं, देखिए जनरली जो पी एस होल्ड है वो हमारे CPU बनाता है, ठीक है। पी एस होल्ड मतलब पावर सीक्वेंस होल्ड, जो पावर होती है, पावर सप्लाई, पावर सीक्वेंस, उसको होल्ड करने के लिए एक सिग्नल होता है, एक 1.8 की सप्लाई, जो फ्रिक्वेंसी नहीं होती, केवल एक वोल्टेज होता है जो आपको CPU भेजता है और वो आपको मिलता है Power IC को, ठीक है, जिसको हम कहते हैं पी एस अंडरस्कोर होल्ड। अब ये अंडरस्कोर जरूरी नहीं है कि हर जगह हर एक, अ, CPU के साथ अंडरस्कोर मिलेगा। क्वालकॉम के साथ आपको पी एस अंडरस्कोर होल्ड मिलेगा। यही अगर आप मीडियाटेक में आप देखोगे तो मीडियाटेक के अंदर यहीं पे इसको वॉच डॉग कहते हैं, और यही अगर आप सैमसंग के अंदर देखोगे तो सैमसंग के अंदर इसको पी एस होल्ड कहते हैं विदाउट अंडरस्कोर। तो तीनों आपके जो CPU है उसमें पी एस होल्ड के अलग-अलग नाम है। बट अभी हम बात करें, अभी आप देख रहे हैं कि आपके फ़ोन के अंदर दो दो पी एस होल्ड आ रहे हैं, तो उसका रीज़न क्या है, आइए उसके रीज़न को थोड़ा डिस्कस करते हैं। और यही अपडेट देने के लिए मैं आपके पास आया हूं, क्योंकि हमारे अपडेट तो हमारे स्टूडेंट को मिल जाएंगे हमारे नए एप्लीकेशन के थ्रू जो हमने लॉन्च किया है हमारे स्टूडेंट के लिए, जिसमें हम देंगे उनको 5G Android का अपडेट, जिनके लिए उनको बैकअप में आने की ज़रूरत नहीं है। बैकअप में वो तब भी, भी आएंगे हर महीने दो दिन के लिए और 12 बार आ सकते हैं एक साल में, और इतनी बार वो उनके पास में ऑप्शन है बैकअप के लिए, पर वहाँ पर वो आए सिर्फ प्रैक्टिकल करने के लिए। बट ज़्यादातर स्टूडेंट को बैकअप की ज़रूरत नहीं पड़ती है, पर कुछ स्टूडेंट होते हैं जिनको बैकअप की ज़रूरत पड़ती है, बट वो आते हैं। बाकी स्टूडेंट को उनको एंड्रॉयड के अपडेट उनको एप्लीकेशन के थ्रू मिल जाएंगे। सो अगर हम बात करेंगे तो CPU से पावर सप्लाई को एक 1.8 की सप्लाई मिलती है। हम अगर मल्टीमीटर से सप्लाई को मेजर करेंगे तो हमें सिर्फ 1.8 स्टेबल मिलेगा, पर अगर हम डीएसओ से सप्लाई मेजर करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हमें जो वो वोल्टेज है उसमें वेरिएशन है या नहीं है, या वो वोल्टेज सडनली कुछ सेकंड के लिए वो डाउन हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। तो अगर आपको दोनों चीज़ों पर बहुत डिटेलिंग से पढ़ना है, अगर आपको दोनों चीज़ों पर समझना है, बेसिक से एडवांस और 5G तक जाना है, तो आप ज़रूर Asia Telecom को चुनना अपने भविष्य के लिए। देखिए यहाँ पे मैं बात करता हूँ, मैंने इसके पीछे स्कीमेटिक ओपन करके रखा है वन प्लस एट प्रो का, जिसमें मैं आपको लाइनों के हिसाब से बताऊंगा। अभी मैं आपको एक बेसिक स्ट्रक्चर बताना चाहता हूँ। CPU टू पी एम के थ्रू तो आपने देखा कि ये सप्लाई जाती है। अच्छा, ये सप्लाई डायरेक्ट भी नहीं जाती है। अगर एक बेसिकली स्ट्रक्चर बताऊं तो बेसिकली होता क्या है, आप नोटिस कीजिएगा, जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक सब्जेक्ट उठा रहा हूँ क्वालकॉम। क्वालकॉम के अंदर मान लेते हैं पीएमआई लगी है। पीएमआई जैसे ही बीबस पीएमआई के अंदर एंटर करेगा 5 वोल्ट, तो पीएमआई क्या करेगी, एक सप्लाई, एक सिग्नल बनाएगी अपने पीएम के लिए, ये बताने के लिए कि मैं ओके हूँ। और वो सिग्नल होगा उसका आपका सिस्टम एसवाईएस, जिसको हम S Y S underscore okay, system okay की सप्लाई बोलते हैं, 1.8 वोल्ट। तो जैसे ही पीएमआई पीएम को ये वोल्टेज देती है, पीएम उसी के बाद अगला सीक्वेंस आपके CPU को भेजेगा ये बताने के लिए कि अब मुझे एक्टिव हो गया हूँ, अब मैं एक्टिव हो गया हूँ और मुझे मेरा पीएमआई भी ओके है। तो वो अगला जो सीक्वेंस बनाता है वो बनाता है यहाँ पर पावर ऑन रिसेट। तो पावर ऑन रिसेट का सिग्नल ये भी एक 1.8 वोल्टेज है, ना कि एक फ्रिक्वेंसी है। तो ये बनाता है आपका, ये बनाता है CPU के लिए। फिर CPU को जैसे ही ये वोल्टेज मिलते हैं 1.8, फिर जैसे ही CPU को ये वोल्टेज मिलते हैं 1.8, माफी चाहूंगा कॉल आ रहा है, तो जैसे ही पावर ऑन रिसेट 1.8 वोल्टेज बन जाएगा, हाँ जैसे ही पावर ऑन रिसेट 1.8 वोल्टेज CPU को मिलता है तो CPU को लगता है कि पावर ऑन हो गया है, क्योंकि CPU को भी पता लगना चाहिए कि पावर को पूरी तरीके से ऑन किया गया है कि नहीं। तो पावर CPU क्या करेगा, CPU उसको एक फिर से एक सिग्नल भेजेगा। इस सिग्नल को कहते हैं PS अंडरस्कोर होल्ड। तब तक जब तक कि ये वोल्टेज इसको नहीं मिलेंगे रिटर्न, तब तक ये अपने सारे जितने भी वोल्टेज है उनको फ्लक्चुएट करेगा, उनको अप डाउन करेगा। तो अभी तक हमने समझा, अभी तक तो हमें ये सिनारियो चल रहा था, बट दोस्तों अभी क्या हो गया है, अभी मसला हो गया है अलग। और 5G के हैंडसेट में अब आपके पास एक नहीं दो CPU आपको मिलने वाले हैं। बिल्कुल आपने सही सुना, एक नहीं दो CPU आपको मिलने वाले हैं। अगर आपने एप्पल का कंसेप्ट जानते हैं तो एप्पल के अंदर आप जानते होंगे कि दो CPU आपको मिलते हैं, एक होता है एपी CPU और एक होता है बीबी CPU। वैसे ही आपको एंड्रॉयड में भी मिलने वाला है जो आपका है एपी CPU, जैसे क्वालकॉम के अंदर SM जो भी सीरीज होगी उसकी नई, मीडियाटेक के अंदर अगर हम बात करेंगे MT का 6 8 और जाइनॉक्स के अंदर जो भी उसके नए सीरीज चल रही हैं। और उसी के बाद जो दूसरा CPU आपको मिलने वाला है वो मिलने वाला है बेसबैंड CPU। जी हाँ, तो यह आपने बिल्कुल सही सुना है, अभी आपके फ़ोनों के अंदर बेसबैंड CPU आ गए हैं। जितने भी अभी डुअल लेयर के बोर्ड हैं या जितने भी जो अब 5G डेडिकेट सेट आ गए हैं, मैं ये नहीं कहूँगा सारे सेटों के अंदर है, कुछ सेटों के अंदर अब आपको आईफोन ज़्यादा कंसेप्ट मिल गया है। मतलब पूरा की पूरा एक बेसबैंड सर्किट बनाया है, उसका खुद का एक पावर है। देखो इस एपी CPU का अपना खुद का एक पावर होगा जो कि पीएम जनरेट करेगा, पर बीबी CPU के लिए भी एक पावर बनाया है जनरली पीएमएक्स। तो ये पावर सिर्फ और सिर्फ बीबी CPU के लिए बनाया गया है। हालांकि ये पावर एलडीओ बना रहा है, कुछ और भी, आ, कुछ और भी आपके जो सब सब्स्टिट्यूट आपके आ, जो पर हालांकि पीएमएक्स कुछ सब्स्टिट्यूट, हालांकि पीएमएक्स कुछ एलडीओ बना रहा है जो सब्स्टिट्यूट आपके सेक्शंस को भी जा रहे हैं, पर पीएमएक्स अब इसको एक पीएक्स होल्ड, बट, बट अब एक PS hold आपका CPU PS, CPU आपका PMX को दे रहा है और एक PS hold आपका APPMX को दे रहा है। तो आप देख सकते हैं कि आपको अब मिलने वाले हैं दो दो PS hold, क्योंकि अब आपका बेसबैंड CPU आपके पास आपके फ़ोन में आने वाला है। अगर मैं क्वालकॉम में इसका नाम बताऊं तो इसका नाम है HDX और जो भी उसके बाद उसका जो सीरियल नंबर है। आपको ये जान के हैरानी होगी कि भाई उसके बाद भी ये ट्रांससीवर लगा होगा इसके साथ HDR और उसी के साथ उसके PFO लगे होंगे, फिर उसके डुप्लेक्सर, उसके जितने भी कंबाइनर, स्विचर, जो जो उसमें फिल्टर के साथ में जो एक नेटवर्क का पूरा एक सेक्शन बनाते हैं। आइए चलते हैं थोड़ा सा और देखते हैं स्कीमेटिक के अंदर कितना हम समझ सकते हैं। और ये वीडियो को मैं लंबा नहीं करूंगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इस वीडियो में आपको इंटरेस्ट है, इस तरह के वीडियो आपको चाहिए तो मैं आपके लिए इस तरह के वीडियो बनाऊंगा और आपको यूट्यूब में फ्री, आपको यूट्यूब में जितना हो सकता है उतना नॉलेज देने की कोशिश करूंगा। अगर हम इसके पीछे बात करें तो ये हमारा जो फ़ोन है, ये फ़ोन है हमारा वन प्लस एट प्रो का। अगर इस फ़ोन की बात करेंगे तो नोटिस कीजिएगा, अगर इस फ़ोन की बात करेंगे तो नोटिस कीजिएगा यहाँ पर ये देखिए, ये हमारा जो, ये एक हमारा जो CPU है, ठीक है, ये एक हमारा जो CPU है, ये CPU है। मैं अगर आपको यहाँ पर बताऊं, नोटिस करते हैं, पहले मैं आपको लेआउट पर बताता हूं। देखिए आप लेआउट से आपको समझ में काफ़ी अच्छा आएगा, फिर हम डिस्कस करेंगे इसके बाद। अगर मैं आपको बताऊं, एक देखो, एक CPU तो आपको ये पता ही है कि ये बड़ा वाला है और ये CPU आपका SM अब, और ये आपका UFS लगा हुआ है, ऑब्वियस है हमारा, जिसके अंदर ये UFS है, यूनिवर्सल फ्लैश स्टोरेज बोलते हैं। अब ये U6401 ये है आपका एक और CPU, यहाँ पर इसका ट्रांससीवर इसको नाम दिया गया है और ये है HDX। आप देखो कि आपके इससे पहले एक और ट्रांससीवर है, तो आप इसको कह सकते हैं कि भाई दो ट्रांससीवर आ गई है। हाँ, हम हो सकता है कि कुछ लोग या कुछ टीचर इसको ऐसा भी डिफाइन करें कि दो दो CPU बोल रहे हैं पर वो दूसरा CPU नहीं है, वो एक ट्रांससीवर है क्योंकि बोर्ड में लिखा, हाँ बिल्कुल बोल सकते हैं। और इसको क्योंकि ये एक CPU क्या है, आप खुद नोटिस करो कि ये ट्रांससीवर एक खुद का PM नहीं चाहेगा। एक ट्रांससीवर को वोल्टेज मिलते हैं तो वो एक मेन पावर से भी मिल सकते थे, जैसे WTR को वोल्टेज मिलते थे WTR main PM से, SDR को वोल्टेज मिलते हैं मेन PM से। पर अभी के जो ट्रांससीवर हैं बिल्कुल CPU के जैसे एक्ट करते हैं, इसलिए हम इसको CPU बुला सकते हैं। इसमें कोई हर्ज नहीं है, कोई लॉजिक नहीं लगाना। देखो हर चीज़ पे लॉजिक लगाना नहीं होता, इसको समझना पड़ता है।
अगर हम इसको दो दो ट्रांसरिसीवर बोलेंगे तो फिर हमें ये भी हमारे पास दस हज़ार सवाल हो जाएंगे। हमें ये बोलेगा कि सर अगर आप इसको ट्रांसरिसीवर कह रहे हैं, ऑब्वियस है क्योंकि यहाँ लिखा भी है, तो फिर इस एच डी आर के अंदर क्यों पी एस होल्ड नहीं जा रहा, इसी के अंदर क्यों पी एस होल्ड जा रहा है। सो आप ये भी ध्यान रखो। तो पी एस होल्ड एक CPU के प्रोटोकॉल होते हैं, तो CPU पी एस होल्ड बनाता है, ना कि ट्रांसरिसीवर बनाता है। बट एक CPU एज ट्रांसरिसीवर काम कर रहा है, इसलिए यहाँ पर पी एस होल्ड भी बन रहा है और CPU भी लगा हुआ है। तो हम इसको और क्लैरिफाई कर सकते हैं और डिटेलिंग में जा सकते हैं और एक कोर डिटेलिंग आपके सामने हम लेके आ सकते हैं। और यहाँ पर हम बात करेंगे, आप देख सकते हैं कि आर एफ फ्रंट एंड मतलब ये आपका मेन पी एफ ओ है, उसके बाद में पी ए लगा हुआ है आपका L P A M I D यहाँ पर, और जिसको हम कह सकते हैं जो हमारा फोर जी पी एफ ओ होता है, और एक R F switch Q D M. अच्छा, क्यू डी एम से जो ट्यूनर्स हैं, डुप्लेक्सर हैं, आपको इनके बारे में नॉलेज लेना है तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं आपके लिए इसके लिए अलग-अलग से वीडियो बनाऊंगा। मैं चाहता हूं कि नेटवर्क का इतना डिटेलिंग करूं इस यूट्यूब में ताकि आपको मज़ा आए Devratn Agrawal के चैनल में आने का और लुत्फ़ उठाएं इनके वीडियो का, ताकि वो वीडियो मिले जो आपको अपने इंस्टीट्यूट में ना मिले। हम तो अपने स्टूडेंट को दे देंगे वीडियो के थ्रू, अपने एप्लीकेशन में डाल के। आप अपने बारे में ज़रूर सोचिएगा कि आपको ये डाटा कहाँ से मिलने वाला है। तो चलो अब मैं आपको सिंपल सी बात है, मैं आपको थोड़ी सी डिटेलिंग कर ही देता हूं। देखिएगा, अगर मैं यहां पर अगर ये तो ये तो मेरा CPU हो गया, बराबर, ये देखिए ये मेरा CPU हो गया, और ये CPU का मैं इसको क्लिक करता हूं, ये देखिए अभी ये कनेक्टर आ रहा है, ये क्योंकि कनेक्टर पे क्लिक हो रहा है ये, तो ये मेरा U five five zero two, यहाँ पर आप देखेंगे तो U five five zero two, okay, ये ये है, तो ये मेरा U four six zero one, ये मेरा CPU हो गया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका नंबर लिखा हुआ है S M eight two five zero. आप इसको गूगल में सर्च कर सकते हैं तो S M eight two five zero ये आपका CPU है। अब आप यहाँ पे देखिए कंट्रोल में आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं पी एस होल्ड। तो ये जो पी एस होल्ड है ये अपना एक्टिवेट 1.8 बना रहा है एक वोल्टेज जो कि लॉजिक हाई है, और ये ऑलवेज हाई रहेगा जब तक कि आपको CPU को एक्टिव करेंगे आप पावर ऑन रिसेट से। तो आप देखें इसको तो ये ऑलवेज हाई रहेगा। अब आप यही चीज़ नोटिस करें, और ये देखो ये पी एस होल्ड में यहाँ पर लिखा रहता है S D M P X hold. देखो C P U S M लगाया है बट लिखा है एस डी एम, जो कि आपने पता है कि ये क्वालकॉम के अंदर तीन CPU आते हैं, एक एम एस एम, एक एस डी एम और एक एस एम, और यहाँ पे S D M P S hold लिखा है। अगर मैं इसको क्लिक करूँ और देखूँ कि ये आ, जाता किधर से है, तो देखो यहाँ पे चार पेजेस में ही हमें बता रहा है, दो तो दो ही पेज में है जो कि आपके एक इधर आईसी के इधर और आईसी के अंदर और आईसी के बाहर, एक आपके इसके अंदर मिल गया। तो ये जो आपका लगा हुआ है ये आपका पावर लगा हुआ है और ये पावर है आपका P M eight two five zero, मतलब मेन पावर जिसको हम कह सकते हैं, ये आपका मेन पावर है जो आपका 1.8, जैसे ये इसको 1 पॉइंट, जैसे इसको 1.8 मिलेगा एक पीएस होल्ड के रूप में, तो ये काम करना चालू कर देगा। उसके बाद ये वोल्टेज को होल्ड करेगा, क्योंकि हम डिजिटल CPU चला रहे हैं और डिजिटल CPU स्टेबिलिटी चाहता है, वो एनालॉग वोल्टेज वोल्टेज नहीं माँगता। सीधी सी बात है, आप इसको समझना, इसलिए एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्ट करना पड़ता है। एडीसी सर्किट बनाया हमने, मतलब हमारे लिए, हमने तो नहीं बनाया है, हम समझा रहे हैं सर। तो अब अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो यू सिक्स फोर जीरो वन देखो, और यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, एक्स डी एक्स। अगर ये ट्रांससीवर ही है तो भाई जितने और ट्रांससीवर है उसमें भी मेरा पी एस होल्ड होना चाहिए। तो देखो मैं इसको लॉजिक के रूप में नहीं ले रहा, मैं इसको समझाने के रूप में रूप में ले रहा हूँ कि भैया आपके सेट में लगे हैं दो दो CPU, मानो ना मानो आपकी बात है, बट मानना तो पड़ेगा ना सर। एस डी एक्स, अगर मैं इसी एस डी एक्स को और थोड़ा सा विस्तार से खोल के बताऊं तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे पेजेस में है। तो यहाँ पर ये क्यू लिंक डाटा जो आपके ट्रांससीवर से कम्युनिकेट करने के लिए यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं क्यू लिंक डाटा, ये तो वही खोला है मैंने। यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर आपको स्लीप क्लॉक, आपको देखिए सिस्टम रिसेट, रिसेट इन, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलने वाली हैं, ठीक है। और इसके लिए एक अलग से क्लॉक आईसी है, मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा P M I C clock क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आपको मज़ा आएगा ये नॉलेज के बाद, क्योंकि आप 5G Handset को बना पाएंगे ऐसे में, नहीं तो आपको 5G Handset तो ऊपर ही चला जाएगा। अब देखो ये 5G Handset है और आपके वन प्लस एट प्रो, फिर भी उसके अंदर U S B three point zero version नहीं डाला है। अगर डालते तो यू एस बी जो टी एक्स है उसकी लाइनों पर कोई ना कोई सप्लाई होती। अगर हम यहाँ पर आगे जाएँ और हम देखें ये इसके वोल्टेज हैं, और यहाँ पर जाएं ये भी इसके वोल्टेज है, बक सप्लाई हैं जो इसको CPU को चाहिए। और अब हम यहाँ पर जाएं, ठीक है, तो ये इसकी जीपीआई मतलब इसकी का, इसका कोडिंग सप्लाई है जिसको हम जीपीआई सप्लाई कहते हैं, ये इसकी कोडिंग सप्लाई है। और देखो ये रहा इसका पीएक्स होल्ड। अभी आपने एक पीएस होल्ड देखा था, अभी आपको दूसरा पीएस होल्ड दिखा रहा हूँ। और ये पीएस होल्ड में ये जा रहा है और ये जाएगा पीएमएक्स में। पहले जा रहा था P M eight two five zero I guess, और अब जा रहा है पीएमएक्स में। नोटिस करना, पहले तो टेस्ट पॉइंट मिला और देखो ये जा रहा है, नोटिस करो P M X double five. जी हाँ, तो यार कंसेप्ट अगर आपको समझ में आए तो आपको बहुत मज़ा आएगा और कंसेप्ट अगर आपको समझ में ही नहीं आए तो आपको मज़ा बिल्कुल भी नहीं आने वाला है। तो ये चीज़ आपको मान के चलनी है। तो पी एक्स होल्ड तो भाई आपके मोबाइल के अंदर अब दो दो हैं। अब आपको देखना यह है कि आप उनको पढ़ कैसे रहे हैं, आपको देखना यह है कि आप उनको समझ कैसे रहे हैं, आपको थ्योरी थ्योरी मिल रहा है, प्रैक्टिकल मिल रहा है, किस तरीके से मिल रहा है। देखो किसी भी इंस्टीट्यूट में आपको जाने से पहले मैं आपको बात बताना चाहूँगा, सिर्फ सर्किट डायग्राम या स्कीमेटिक के पे भी मत जाओ कि भाई हाँ मुझे सर्किट बहुत ज़्यादा आ गया। देखो मैं अपने स्टूडेंट्स हमें हमेशा कहता हूँ कि सबसे पहले हैंड स्किल आपकी इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। हैंड स्किल हो गई, कोई भी CPU उठा लेंगे, कोई भी माइक्रो जंपर कर देंगे तो सब सर्किट समझ में भी आएगा और सर्किट समझ कर कर भी पाएंगे। क्योंकि अगर आपने हैंड स्किल ही नहीं की और आप सर्किट पहले समझ लिए तो CPU उठाने का मतलब ही क्या, सर्किट के अंदर पैड जब पता चल जाएगा और आप CPU नहीं उठा रहे हो तो आपका कस्टमर तो आपको गाली देगा, क्योंकि आपने CPU उठाया और आपने स्क्रैच किया या आपने डैमेज कर दिया और CPU ही आपका डेड हो गया। सो हैंड स्किल पहले बनाइए, सर्किट फिर समझिए और उसके बाद बनाइए डाटा, क्योंकि फिर आप बन सकते हैं टेक्नीशियन से टीचर। क्या ये आपको समझाने का एक अच्छा तरीका था। अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो आइए ज्वाइन कीजिए Asia Telecom में, कॉल कीजिए एमडी सर से और करेंगे 5G, 4G, 4G, 5G की कुछ नई नई बातें। Thank you very much, all the best, stay focus.